जो गट मंदल से तक राएगा तूर तूर हो जाएगा गट मंदल को चिताना है बीजे पी को बगाना है जो गट मंदल से तक राएगा तूर तूर हो जाएगा जो गट मंदल से तक राएगा तूर तूर हो जाएगा वाइश कुमारी महवती जिन्दाबाश मन्य अखलास यादम जिन्दाबाश काद्रियजी सेख जिन्दाबाश जो गट मंदल से तक राएगा जूर जूर हो जाएगा गट मंदल को चिताना है पीज़ापी को बगाना है गट मंदल को चिताना है जूर जूर हो जाएगा पहित कुमारी महवती जिन्दाबाश मन्य अखलास यादम जिन्दाबाश मन्य अखलास यादम जिन्दाबाश मन्य मुलाहिम सिख यादम जिन्दाबाश जिन्दाबाद, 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 जिन्दाबाद वैसे तो आगरा का पर्चे को देने की जरुवत नहीं है आगरा का पर्चे को देने की जरुवत नहीं है दुनिया में किसी ज़े पूछ ले अगर किसी भी परिटेक्स से भी पूछने के दुनिया में सबसे अच्छी जगे कौन सी है महबत की तो वो आगरा का नाम लेंगे ऐसे सजमी के लोग हमें दिखाई दे रहे हैं और फिर जिसके पास आगरा जैसे ही जिसमें महबत की पैचान हो जहां पर भाईचेरे का पैगाम जाता हो वहांके लोगों से हम निवेदन करना चाहते हैं अपील करना चाहते हैं के एक दल ऐसा है जो दिलों में नफरत फैला रहा है दिलों में खाई पैदा कर रहा है जिस सगी के से कभी अंग्रेजों ने हमें आपको बांट करके राज़ शिया था उसी रास्ते पे भाती जंता पार्टी चल लई है ये महागडवनन उस नफरत की दीवाल को गिराने वाला महागडवनन है ये लोग जो कहते हैं कि महा मिलावट है हम उसे कहना चाहते हैं महागडवनन दिलों को जोडने वाला गडवनन है साथ शलने वाला गडवनन है जो हमारे जमीन पर लोग हैं किसान गरीब हजारों साल से जिने समान नहीं मिल पाया तमाम हमारे गरीब वो बिलकर के आज साथ खड़े हैं ये उन लोगों का महा गड़बनन है और अगर हमारा महा गड़बनन तीन दलों का महा मिलावट हो सकता है तो हम उनी से पूछना चाहते हैं बताओ देश में 38 से ज़्यादा दलों का आपने गड़बनन किया है आपके गड़बनन का हम लोग क्या नाम दें कोई नाम हो तो बताएं कोई नाम हो इसलिए हम आप से नेवेदन करना चाहते हैं वो डर करके राजनीत और दिमाग से राजनीत कर रहे हैं वो डरा करके और दिमाग से राजनीत कर रहे हैं लेकिन ये महाग गड़बनन दिलों को जोड़ करके राजनीत कर रहा है किसान बरबाद हो गया ये भारती जंता पार्टी के लोग वही लोग हैं जिनों ने कहा था हम किसानों को लाब पहुंचाएंगे लाबकारी मूल ले देंगे उनकी पैदावार ऐसी होगी के उनकी आए दो गुनी हो जाएगी बतारो हमारे आगरा और आज़ पास के किसान भाईयों किसकी आए दो गुनी हो गई किसको लाबकारी मूल मिल गया यहां का किसान बरबाद हो गया आलू पैदा करने वाला किसान आलू को लेकर के रोता रहा परेशान रहा लेकिन उसको कीमत नहीं मिली लेकिन उसको कीमत नहीं दे पाए खोल लिट शोड में गया आलू सड़ गया लेकिन कोई पूछने वाला नहीं था लागत बढ़ती चली जा रही है लेकिन जो बजार भाव या किसानों को लाबकारी मुलक मिलना चीए तालू का नहीं दे पाए अगर कोई हमें किसान बता दे कि उसे सरकार ने कोई मदद की हो तो बताए और जानवरों को ले करके राजमीत ची जिनोंने हमारे आपके कारोबार में भी जाद धर्णम देख लिया हमारे आपके अगर ये आवाज आ रही है अगर ये आवाज जो आ रही है ये तो स्टब जान गए जो बात आप कह रहे हो ये जो नारे लगा रहा है ये सब जान गए है और अगर ये बात चान गए हो ये बात आप जान गए हो जो कह रहे हो आप तो बताओ चौकी दार की चौकी छीनोगे के नहीं छीनोगे मैं मालनू के उनकी चौकी छिंजाएगी कहीं ऐसा ना हो कभी वो चाहे वाला बन करके आए थे और सबसे ज़्यादे बहुमत ले गए थे कभी चाहे वाला बन करके आए और ये आगरावाले जानते होंगे और आज़ पास के लोग चाहे विना दूद के अच्छी नहीं बनती कोई है ऐसा जो काली चाहे ज्यादा पीता हो जब तक दूद अच्छा नहीं होगा तब तक चाहे अच्छी नहीं बन सकती तो इस बार अगर चौकी दार बन करके आए हैं तो एक चौकी नहीं, जितनी चौकीदार हैं, उन सब की चौकी आपको छीनना होगा ये रास्ता क्या दिखा रहे हैं हमें और आपको ये हमारी आपके उम्मीदों का रास्ता बंद करना चाहते हैं ये हमारी आपके बीच में मुहपत खतम करना चाहते हैं भाई चारा खतम करना चाहते हैं ये नफरतों की खाईयों की रादनीत करना चाहते हैं और जहां किसान बदहाल हो गया वही नौजमान के आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा उनका भबिस्ट क्या होगा हमारे लाकों करूरों नौजमान नौकरी नहीं उनके हाथ में पहले तो अच्छी पढ़ाई नहीं देपारी सरकारें और जब पढ़ाई अच्छी नहीं है तो नौकरी कहां से मिल जाएगी और याद करो वो दिन जब सरकार ने नोट बंदी की थी यहाँ पर मौदूद होंगे लोग जो काम करते हाथ से कारीगर हैं जो हाथ से अपने हुनर से काम करते हैं बताओ नोट बंदी के समय पर सबसे ज़्यादे परेशानी आई के नहीं आई नोट बंदी ऐसी की कि नजाने कितने गरीवों लोगों की जान चली गई लाइन में खड़े रहे लाइन में लग करके अपना कारोबार बंद कर दिया और याद रखना साथी और आप में से ऐसे भी साथी होंगे जिन्होंने देखा होगा जीद का कारोबार बंद हो गया वो दो बारा कारोबार नहीं शुरू कर पाए नोट बंदी की मार से लोगों का पैसा छीन लिया सबका पैसा जमा हो गया बैंकों में बैंकें भर गई बताओ किसी के पास पुराना रुप्या बचा हो तो बताए कोई एक आदम शायद निशानी के लिए रखा हो उन आकड़ों से खेल लई ये सरकार उन आकड़ों में भी चोरी दिखाई दे रही है अब सच्छाई नहीं बता पारी सरकार अगर वो नोट बंदी कर सकते हैं अगर वो नोट बंदी कर सकते हैं तो बताओ हमारे साथ यो उनको बोड़ बंदी करोगे के नहीं करोगे आज जिन्हों ने तकलीव दी परिशानी दी गरीब का एक आँसू भी भारती जंता पार्टी क्यों डुबा सकता है ऐसा काम किया नोड़ बंदी से जी एस्टी लगा दिया हमें और आपको समझाए कि जी एस्टी से वैपार समल जाएगा कारोबार अच्छा हो जाएगा देश तरक्की के रास्ते पर चला जाएगा लेकिन बताओ जी एस्टी से भी वैपार हमारा थम गया छोटे लोगों का तो थमाई थमा हमारा ये बड़े उद्योग पतियों का भी थमा उनका भी कारोबार चौपठ हो गया उनसे जुड़े लोगों का भी बरवादी हो गई यह जीएस्टी कानून ने ऐसा ऐसा जाल फसाया कि हमारा बैपारी कारीगर्द और मजदूर सब फस गया कभी कभी लगता है कि नोड़ बंदी जीएस्टी भेश्टा चार और काले धन बापसी के लिए नहीं था यह भारती जन्ता पार्टी ने देश के एक परसेंट लोगों को लाप पहुचाने के लिए यह नोड़ बंदी और जीएस्टी का फैसा लिया मुझे नहीं पता कि हमारे आपके वो देश के परधान मंत्री हैं कि हमारे आपके हैं लेकिन आकड़े बताते हैं कि देश के एक परसेंट के ही वो परधान मंत्री हैं 99 परसेंट के परधान मंत्री नहीं है और फिर जब नौक नी मांगी रोजगार मांगा तो क्या कहा कि जाओ पकोड़े बना लो जाकर खेए अरे उन्हें पता ही नहीं आगरा में तो कुछ और खाये जाता है पकोड़े कम खाये जाते हैं कहा था कि हम टूरिस्ट बढ़ाएंगे कोई जानता कि क्या टूरिस्ट बढ़े होंगे नोट बंदी पर तमाम दूनिया के जो दूसरे हिस्टे से लोग आए थे वो परेशान हो गए तकलीम में आगे कि अब क्या होगा उस समय भी अगर किसी ने मदद की थी तो वो समाजवारी सरकार थी उस समय उन टूरिस्टों की वेपारियों की मदद करने का काम उस समय सरकार में हुआ सब सब इंतजार कर रहे हैं चुनाओ की तारीक का सब इंतजार कर रहे हैं अब बोट कब डालना है आप भी इंतजार बोट डालने कई कर रहे हैं बताओ कौन सा विकास किया है बीजेपी के लोगों ने बताईए हमें ये आगरा तो शायद स्मार्ट सीडी था मैं आप से जानना चाहता हूँ कितने स्मार्ट हुआ बताओ आप कितना स्मार्ट कर दिया शेयर को लेकिन आगरा वाले लोग और ये जितने लोग खड़े हैं सपा बसपा और अरल्ड के बहुत स्मार्ट हैं इस बार मसीन में बोट नहीं पढ़ने वाला उन लोगों का क्या स्मार्ट सिटी स्वच भारत के नाम पर नजाने कितने लोगों ने जाड़ू उठाया सूची से हटा दिया कि ये टूरिस जगे नहीं है पुझानते होगे कौन है जिनोंने ऐसा किया और देखो हमारे बावा मुख्यमंदी जी ने सूची से क्या हटाया पत्कार साथी जानते होंगे बावा बाद में बाबा मुख्यमंदी जी को आ करके यहीं पर ज़ाडू मारना पड़ गया था बताओ ज़ाडू इतना मारा सबने मारा कहीं कुड़ा हटा क्या यह बताओ हमें और यह जो हमारे गाउं से आए होंगे जो ग्रामी छेश के लोग होंगे कभी भारती जंता पार्टी को ध्यान से सुनना उनका भाषण सोचाले से सुरू होता है और सोचाले पर इखतम हो जाता है और सुनाएं यहां पर कॉंग्रेस भी है कहीं बस मैं एक उधारण देना चाहता हूँ कांग्रेस की समय पर जो सोचाले बनते थे वो एक गड़े वाले सोचाले बनते थे और भारती जंता पार्टी के लोग दो गड़े वाला सोचाले बना रहे हैं ना कांग्रेस ने पानी दिया सोचाले में और ना भारती जंता पार्टी ने पानी पहुँचाया सोचाले में कोई कैसे जा सकता है सोचाले बिना पानी के बताओ हमें क्या हालत कर दी इस शेर की जो सबसे खुबज़र शेर हो सकता है इस शेर को जोडने के लिए राजधानी से यही दल के लोग बैठे हैं जिन्होंने राजधानी उसे जोडने का काम किया श्यर को आदरी मायवती जी जी ने इस आगरा को दिल्ली से जोड दिया और समाजवादी लोगोंने आगरा को लगनों से जोड दिया बोलो जोडा की नहीं जोडा हम लोगोंने आपको और जब कभी उस सड़क पर चलते होगे तो लगता होगा कि कोई देश की सड़क है इससे बैता सड़क कहीं नहीं बनी यही आउटर रिंग रोड और आपके जाम से निजाद दिलाने के लिए जितनी सड़क बनी उतनी ही बनी रह गई उसके आगे नहीं बनने दी बताओ नजाने क्यों रोक दिया काम जैसे हमारे गाओं के लोग जानते होंगे कि एक गला गोंटू बीमारी होती है गाओं में इसी तरह भारती जंता पार्टी को भी काम रोकू बीमारी है जो काम चलाओ उसको तुर्ण रोक देंगे वो सड़स जो इस चैर को जोड़ देती इधर से उधर निकल जाते लोग वो सब का सब काम रुक गया वो खूसर चीजें जो बनना शुरू हो गई थी टूरिस्ज के लाके में हम जानते हैं कितनी मुश्किल होती है एक काम को शुरू करने में वो भी ताजमेल के आस्वास अगर कोई काम शुरू होना है सालों साल लग जाता है पर्मीशन लेने में बड़ी मुश्किल से तो काम शुरू किया सुन्दर बनाया अच्छा बनाया उसके साथ साथ म्यूजियम भी बनने जा रहा था वो भी रोग दिया इनोंने और हम समाजवादियों ने ये भी कहा कि टूरिस्ट दुनिया से आते हैं यहां पर और वो दुनिया के टूरिस्ट जब यहां आते हैं और अपने देश का समय देखते हैं तो किसी देश में सुबह हो रही होती है किसी में दुबहर हो रही होती है किसी में शाम हो गई किसी में आदी रा तो एक खाने का हमने इंतजाम किया था कि कम से कम ऐसी जगे बन जाए कि 24 गंटे वहाँ पर चाहे खाना नासा पानी और टूरिस्ट आएं तो वहाँ पूरा का पूरा बैठ करके अपना जिस समय चाहाँ उसमें खाना पी लें वो भी रोख दिया इन्हें पता ने काम से कितनी दुश्मनी है इन्हें जहाँ काम से दुश्मनी है वहीं ये कभी सम्मान नहीं दे सकते हैं जो संब्यादान से हमें सम्मान मिले या दिकार मिले हैं बाबा भीम रामेट कर जी ने जो सम्मान दिया और सम्मान वो जो सम्मिदान से मिले हमें अधिकार उन अधिकारों को भी छीनने का काम कर रहे हैं ये लोग अगर अधिकारों को छीनने का काम कर रहे हैं तो बताओ इन्हें सजाद दोगे के नहीं दोगे भादनी मायवती जी ने कोई खराब बात नहीं जोडने की बात कही उन्होंने कहा कि जुड़ जाएं लोग लेकिन हर बात में महागडबंदन की वो कमी ढूड़ रहे हैं हर बात में कमी ढूड़ रहे हैं इस दे बताओ आप लोग साब्धान रहेंगे के नहीं रहेंगे साब्धान और आज जब वो नहीं आपाएं लेकिन उनके समर्थक लाखों लाख स्थंक्या में हमें दिखाई दे रहें ये भरोसा दिला रहे हैं कि अगर उनका असीरवाद रहेगा तो पूरे के पूरे बहुजन समाज पार्टी के यहां से प्रत्यासी जीत करके जाएंगे बताओ इन प्रत्यासियों को जिताओगे के नहीं जिताओगे और अगर अब भी नहीं जीते तो बताओ क्या सम्माने इस गड़भन्दन खा अगर पहले शर्ण के लोगों ने जिता करके दिखा दिया तो जो रात में तूफान शराओ उससे तेज तूफान से बोट डालोगे के नहीं डालोगे और फिर हमारे मनुश कुमार सोनी जी जो यहां से चुना लड़ रहे हैं हम अपने तमाम लोगों से अपील करेंगे समाजबादी साथियों से भी इनका चुनावचिन चाय हाती हो आपका चुनावचिन साइकल नहीं लड़ रहा लेकिन हाती वाले ही आपके साथी है एक एक बोड इनके पक्ष में डालना फटेबु सीक्री से भगवान शर्मा उल्स गुड्डू पंडे चुनाव लड़ रहे हैं यह चायन जैसे हो लेकिन गढ़वन्दन के प्रत्यासी हैं यह जीतेंगे और आप लोग इने जिता करके भेड़ना यही भी निवेजन हम आपसे करना चाहते हैं इन्हें समय कम मिला लेकिन दिन राद घूम रहे दिन राद मिल रहें लोगों से इसलिए मदद करोगे इनकी के नहीं करोगे और मथरा में तो सब को जगा दिया इन्होंने कुवन नारेंट सिंगी हैं इनका चुनाव चिन भी याद रखना इनका चुनाव चिन हैंड पंप है इसे सबाव बसबा के लोग दोनों मिल करके इनको जिताने का खाम खरना और फिर हम तो इसलिए बांगने आए क्योंकि किर्ष्ण भगवान हुआ है ये भाजपाईयों ने तो सब भगवानों की जाती बता दी थी हनुमान जी की भी जाती बता दी थी तेसलिए भाजपाईयों को सबग सिखाना है जिनोंने समाज को, हमारे आपके रिष्टों को और सम्मिदान से लेकर के तमाम ससाओं को तोड़ने का काम किया है आज जो चीजें हो रहीं हैं देश में अज यो तमाम चीजों का सामना करना पड़ रहा है वो इसी दिये करना पड़ रहा है कि आज उची-उची कुर्सियों पर दोष्द लेने वाले बैड़ गए है वो यही माघडबंदन, यह दिलों का घडबंदन, गरीमों का घडबंद्न उन्हें हटाने का काम करेगा उसके लिए भी चुनाव है आप सबसे निवेदन करता हुआ और बढ़ाई देता हुआ कि इतना शांदार एतिहासिक कारकम हुआ है और हमें भरोसा है कि जिस समय बोर्ट पड़ेगा तो एक एक बोर्ट हाथी और हैंट पम के पक्ष में डाल करक उनको एतिहासिक जीद दिलाने का काम करेंगे आज सब को बहुत बहुत बढ़ाई और आज सभी मैं कहता हूं आजी सिंग्जी से निवेदन करता हूं कि वो आएं और अपनी बात रखें